हंसना, हंसाना, हंसबाना, रोना, रुलाना, रुलवाना, खेलना, खेलाना, खेलवाना, दौड़ना, दौड़ाना, दौड़वाना, लिखना, लिखाना, लिखवाना, तोड़ना, तोड़ाना, तोड़वाना, खरीदना, खरीदाना, खरीदवाना, ये सभी वाक्य अंग्रेजी में कैसे बनाए जाएंगे? कभी हम बोलते हैं हंसना, हंसाना, हंसबाना, मतलब एक ही शब्द को तीन तरीके से बोला जा रहा है और तीनों अलग-अलग तरीके से बनाया जाता है। तो अंग्रेजी में कैसे बनाएंगे आज की इस वीडियो में सीखेंगे। जैसे कोई काम कराता है, जैसे हंसाता है तो कोई काम कराता है, इसे वो मुझे हंसाता है, he makes me laugh. Ravi Aman को रुला दिया, रवि made अमन क्राई। तुमने कमरा साफ करवा दिया, you made the room clean. यहाँ पर आ रहा है कोई काम करवा दिया, कोई काम करवा दिया, रुला दिया, हंसाता है, मतलब कोई काम कराता है, कोई काम करता नहीं है। अगर मैं इससे बोलूं कि मैं हंसता हूं, मैं हंसता हूं, तो मतलब यहाँ पर जो डूअर है, जो काम करने वाला है, कौन है, तो मैं यहाँ पर है। लेकिन इस वाक्य में अगर मैं कहूँ कि हंसने वाला कौन है, वो तो हंसाता है, ये कोई काम कराता है, लेकिन करता कौन है, अब करता कौन है ये पता ही नहीं है। वो मुझे हंसाता है तो मुझे हंसाता है तो कौन करता है, तो ऑब्जेक्ट में दिखाई देगा कि मुझे हंसाता है तो मैं हंसता हूं यहाँ पर, लेकिन हंसाता कौन है, ही हंसाता है। मतलब ये तो हो गया सब्जेक्ट और ये हो गया आपका ऑब्जेक्ट और ये हो गया वर्ब हो गया। जैसे हम सेंटेंस में देख लेते हैं, ही मेक्स मी लाफ, यहाँ पर ही हो गया सब्जेक्ट, मेक्स हो गया यहाँ पर वर्ब और मी हो गया ऑब्जेक्ट, इसके बाद फिर आ गया we one मतलब लाफ। इसका क्या कॉन्सेप्ट है, क्या इसका फॉर्मूला है, क्या इसका स्ट्रक्चर है, वो देख लेते हैं। सबसे पहले तो लगता है सब्जेक्ट, इसके बाद लगा देते हैं हम make, सुविधा अनुसार हम मेक्स भी कर देते हैं अगर सेंटेंस में सिंगुलर सब्जेक्ट हो तो। इसके बाद हम लिख देते हैं ऑब्जेक्ट, इसके बाद जो वर्ब आता है, जो कोई काम कराता है, जैसे कि हंसाना, रुलाना, खेलाना, दौड़ाना, ये सभी वर्ब जो हैं ये सभी we one सबसे लास्ट में लिखे जाते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए क्लीन है, कराए है, लाफ है, ये सभी वाक्य के लास्ट में है। मेरे भाई ने पत्र लिखवा देगा, तो सेंटेंस बनेगा my brother will make the letter write. My brother यहाँ पर हो गया सब्जेक्ट, will make हो गया वर्ब, यहाँ पर हो गया the letter हो गया ऑब्जेक्ट, इसके बाद भी we one आ गया। मतलब ऐसे काम कराने को, खुद करना नहीं बल्कि कराने को कहते हैं causative verbs, जिसका प्रयोग आप कर रहे हैं make का।
प्रिया कमरा पेंट करवा दी, Priya made the room paint. यहाँ पर पेंट जो है ये वी वन है, रूम ऑब्जेक्ट है, मेड यहाँ पर वर्ब है जो कि वी टू के रूप में आया हुआ है क्योंकि सेंटेंस पास्ट इंडेफिनिट टेंस का है। टेंस के अनुसार भी चलना है। जैसे कि आप बोलते हैं हंसना, हंसाना, हंसवाना, तो आप कैसे बनाते हैं? हंसना के लिए तो आप बना लेते हैं कि ये तो मेरा हो गया लाफ, मीन्स हो गया हंसना। अब अगर हंसाना है तो क्या हो जाएगा? हंसना के लिए हो जाएगा लाफ और हंसाना के लिए हो जाएगा make, इसके बाद यहाँ पर ऑब्जेक्ट, इसके बाद यहाँ पर हो जाएगा लाफ। मतलब अभी समझ लीजिए कि make लाफ। और हंसवाना का मतलब क्या हो जाएगा? यहाँ पर हो जाएगा गेट, इसके बाद यहाँ पर हो जाएगा ऑब्जेक्ट और यहाँ पर हो जाएगा लाफ का थर्ड फॉर्म लाफ्ड। रोना का हो जाता है क्या? करा या व्हिप कर सकते हैं, करा या व्हिप जो भी आप करना चाहें। अब इसका क्या हो जाएगा? ये वही हो जाएगा make, यहाँ पर हो जाएगा क्राई, यहाँ पर बीच में ऑब्जेक्ट आएगा, फिर यहाँ पर गेट होगा, फिर यहाँ पर ऑब्जेक्ट आएगा और फिर यहाँ पर हो जाएगा क्राई का थर्ड फॉर्म क्राइड। खेलना को हो जाता है प्ले और यहाँ पर हो जाएगा make, यहाँ पर हो जाएगा ऑब्जेक्ट, फिर हो जाएगा यहाँ पर प्ले हो जाएगा। अब यहाँ पर हो जाएगा गेट, मतलब खेलवाना में गेट ऑब्जेक्ट और यहाँ पर हो जाएगा प्लेड। दौड़ना का हो जाता है रन, अब दौड़ाना का हो जाता है make, यहाँ पर हो जाएगा रन, आप यहाँ पर लिखेंगे स्मॉल में रन लिखेंगे, यहाँ पर हो जाएगा मेरा गेट, इसके बाद ऑब्जेक्ट और यहाँ पर हो जाएगा मेरा रन, क्योंकि रन का थर्ड फॉर्म रन ही होता है। लिखना का तो होता है यहाँ पर कि हम लिख सकते हैं राइट, यहाँ पर make, फिर राइट का हो जाएगा वी वन हो जाएगा क्या, मतलब लिखना का वी वन हो जाएगा राइट ही हो जाएगा, make राइट, और बीच में जो जगह है इस जगह में आप भरेंगे ऑब्जेक्ट, जिसको भी हंसाएगा, जिसको लिखाएगा, जिसको भी जो काम करवाएगा। इसके बाद आप लिखवाना में आप लिखेंगे, सबसे पहले लिखेंगे गेट, इसके बाद आप लिखेंगे यहाँ पर ऑब्जेक्ट और इसके बाद राइट का थर्ड फॉर्म हो जाता है रिटर्न। तोड़ना के लिए हो जाएगा यहाँ पर ब्रेक, make ऑब्जेक्ट ब्रेक और थर्ड में हो जाएगा गेट ऑब्जेक्ट ब्रोकन। खरीदना के लिए हो जाएगा बाय, खरीदाना के लिए हो जाएगा make ऑब्जेक्ट, यहाँ पर हो जाएगा बाय, और आपके खरीदवाना में हो जाएगा गेट ऑब्जेक्ट बॉट, या फिर चाहे तो परचेज्ड भी आप कर सकते हैं। अब देखिए कोई काम करवाता है तो एक तरह से हमने जान लिया। अब दूसरा तरीका ये है कि रवि का किताब पढ़वाता है, एक होता है पढ़ाता है, एक होता है पढ़वाता है, तो सेंटेंस होगा Ravi gets the book read. यहाँ पर जो ये रेड है ये है वो आपका थर्ड फॉर्म, एक ही तरह फॉर्म होता है तीनों फॉर्म, इस वजह से यहाँ पर पता नहीं चल रहा है। हम लोग उसका काम करवा दिए तो we got his work done. यहाँ पर देखिए डन we v3 हो गया क्योंकि इसका वी वन होता है डू और थर्ड फॉर्म होता है done. We got his work done. Riya खाना पकवा दे तो Riya अब पकवा दी तो पकवा दी पास्ट तो गोट हो जाएगा। Riya got the food cooked, Riya ने खाना पकवा दी। मैंने उसे दौड़वा दिया, I got him run, I got him run, मैंने उसे दौड़वा दिया। यहाँ पर रन जो है वी थ्री है। सुमन लैपटॉप खरीदवाया, Suman got the laptop purchased, यहाँ पर वी थ्री हो गया, परचेज्ड हो गया। पल्लवी ने मोबाइल रिचार्ज करवाई, Pallavi got the mobile recharged. अब जिसके द्वारा करवाया, जैसे कि अमन के द्वारा करवाया, यहाँ पर अमन से करवाया या अमन के द्वारा करवाया, तो यहाँ पर बाय अमन का लिख देंगे, यहाँ पर बाय अमन लिख देंगे, मतलब किसी के द्वारा कोई काम कराना या किसी से कोई काम कराना। तो ऐसे ही सेंटेंसेस हैं, कई सारे बना सकते हैं, कोई काम करना, कराना और करवाना। आई होप कि आप समझ चुके हैं। So guys, thanks for watching, that's all for today.